नमस्ते dear students, welcome to Education Rise. आज के इस क्लास में दोस्तों हम करेंगे एक अर्ध शासकीय पत्र कैसे लिखते हैं मैं आपको बताऊंगा। अर्ध शासकीय पत्र जिसे हम अर्ध सरकारी पत्र भी कहते हैं। तो इस वीडियो में हम इस अर्ध सरकारी पत्र के बारे में कंप्लीट जानकारी प्राप्त करेंगे। मैं आपको उदाहरण के साथ बताऊंगा और इसकी पीडीएफ आपको हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में मिल जाएगी। हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में मिल जुड़ने के लिए आप अपना नाम और अपना डिस्ट्रिक्ट लिख करके मुझे व्हाट्सएप करिएगा, मैं आपको अभी नंबर आगे दे दूंगा। तो देखिए हम यहाँ पे देखते हैं प्रश्न दूसरा हमारा है, इसका ये हमने जो मॉडल पेपर बनाया है तो उस मॉडल पेपर में हमने अलग अलग क्वेश्चंस लिए हैं, तो उसका ये दूसरा प्रश्न है, ठीक है। आ, अभी जैसे कि मान लीजिए कि आपको एक इस प्रकार का प्रश्न मिलता है प्रश्न पत्र में कि सचिव माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान अजमेर की ओर से एक अर्ध शासकीय पत्र पुलिस महानिदेशक राजस्थान जयपुर को लिखा जाए जिसमें बोर्ड परीक्षा प्रश्न पत्र की सुरक्षा का आग्रह हो। तो ये एक उदाहरण है हमने लिया है। <clears throat> हो सकता है आपको किस इसी से मिलता जुलता कोई भी प्रकार का एक अर्धशासकीय पत्र लिखने को कहा जाए। तो लिखना कैसे मैं आपको बताऊंगा। अभी क्या करना है कि पत्र लिखने वाला कौन है और पत्र लिखा किसको जाता है, ये दो चीज़ें आपको ध्यान रखिए, क्योंकि इन दो चीज़ों को आपको पत्र में उस उसके हिसाब से आपको पत्र लिखना पड़ेगा। तो पत्र लिखने वाला है सचिव माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान अजमेर, इनकी ओर से पत्र लिखा जाएगा और जो पुलिस महानिदेशक है उनको पत्र आपको लिखना है। तो यहाँ पर देखेंगे आप इस तरीके से लिखेंगे कि सबसे पहले हम लिखेंगे राजस्थान सरकार। जब आप यहाँ पे पहले लिखेंगे उत्तर, है ना, आपका ये हाफ ईयरली में भी काम आएगा और जो आपका वार्षिक परीक्षा है 2023 की उसमें भी आपके ये काम आएगा। तो यहाँ लिखेंगे उत्तर, और उत्तर लिखने के बाद में एक बात और ध्यान रखना कि जब आप जो पत्र है, अर्धशासकीय पत्र है, निविदा है, इस प्रकार के जो प्रश्न अगर आप करें तो जो फ्रेश पेज होता है ना, मतलब फ्रेश पेज से करने की कोशिश करें जहाँ तक हो सके। तो ऊपर ही ऊपर टॉप में आपको सेंटर में लिखना है राजस्थान सरकार। इसके बाद में इसके बाद में लेफ्ट साइड में बाईं तरफ आप लिखेंगे श्याम सिंह सचिव, है ना, अपना नाम मतलब लिखने वाले का नाम और लिखने वाले का पद लिखा जाएगा। और उसी के दाईं तरफ यहाँ पे आप देख रहे हैं जैसे माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान अजमेर लिखा हुआ है, तो यहाँ पर उस व्यक्ति के संस्थान का एड्रेस लिखा जाता है, उसके कार्यालय का पता लिखा जाता है। ध्यान से समझिएगा, ये अर्धशासकीय पत्र है, इसे अर्ध सरकारी पत्र भी कहते हैं। इसका फॉर्मेट थोड़ा सा चेंज है और इसमें बाईं तरफ तो लिखने वाले व्यक्ति का नाम लिखा जाता है। ध्यान रखना इसमें स्पष्ट रूप से नाम लिखा जाता है क्योंकि ये एक अर्ध सरकारी पत्र है, एक अर्ध शासकीय पत्र है।
और अर्ध शासकीय पत्र एक व्यक्ति जिसे व्यक्तिगत रूप से जानता है, एक सरकारी अधिकारी जिसे व्यक्तिगत रूप से जानता है सामने वाले अधिकारी को, उसी को ये पत्र लिखता है और उसको व्यक्तिगत रूप से संबोधित भी करता है। मतलब सरकारी कार्य के लिए व्यक्तिगत रूप से लिखा जाता है ये पत्र। तो इस तरफ तो व्यक्ति का नाम लिखा जाता है और उसका पद लिखा जाता है, और इस तरफ उस व्यक्ति के कार्यालय जो लिख रहा है ना उसी व्यक्ति के कार्यालय का नाम लिखा जाता है और नीचे वाली लाइन में वो कार्यालय कहाँ पर स्थित है ये लिखा जाता है। जैसे माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान अजमेर ये लिख दिया। इसके बाद में दो लाइनों में है ना, बिल्कुल इनके सीध में ध्यान रखना, पहले नाम जो लिखा ना उसी की सीध में आपको कार्यालय का नाम लिखना है, पद लिखा उसी में आपको उसकी सीध में ही आपको उस स्थान का नाम लिखना है। अब नीचे वाली लाइन में क्या करना है, आप दिनांक लिखेंगे। जैसे दिनांक मान लो आपका एग्जाम 8 दिसंबर को शुरू हो रहा है, तो अगर दिनांक दी हुई है तो ठीक है, और अगर दी हुई नहीं है तो आप 8 तारीख लिख दीजिए। अगर आपका एग्जाम 9 तारीख को है तो आप 9 लिख दीजिए। जिस तारीख को आपका एग्जाम है, आ, किसी भी प्रकार का फॉर्मेट हो, चाहे इंग्लिश का हो चाहे हिंदी का हो, ध्यान रखें हमेशा कि जिस तारीख को आपका एग्जाम है ना आप लिख सकते हैं। वैसे कोई भी लिख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन आप अपने एग्जाम की तारीख लिख दीजिए। तो यहाँ पे आप लिखेंगे दिनांक 8 दिसंबर 2022, और तारीख लिखने के भी अलग-अलग फॉर्मेट होते हैं। आ, ये जो फॉर्मेट दिया हुआ है आप इस फॉर्मेट में लिखिएगा। कई बार अपन क्या करते हैं, जैसे नॉर्मल वे में अपन लिखते हैं ना 8/12/2022, इस तरीके से डेट मत लिखिएगा, वो डेट नहीं लिखी जाती उस तरीके से। तो आप लिखेंगे 8 दिसंबर 2022, अ, दिसंबर करके कॉमा कर दीजिए। उसके नीचे वाली लाइन में फिर आप लिखेंगे, सब दाएं बाईं तरफ दाईं तरफ लिखा जाएगा, ध्यान रखना, राइट हैंड साइड में लिखा जाएगा। उसके नीचे आप लिखेंगे अ सा प क्र। अ का मतलब होता है अर्ध, सा का मतलब होता है शासकीय, प का मतलब होता है पत्र, क का मतलब होता है क्रमांक। तो अर्ध शासकीय पत्र क्रमांक, और यहाँ पे आप कुछ भी लिख सकते हैं अपने हिसाब से, है ना, जैसे थर्टी फाइव ऑब्लिक सेवनटीन और क ए बी ऐसे कुछ भी अपन करें और ऑब्लिक करके 163, मतलब ये जो है ना 163 ये आउटवर्ड नंबर होता है। इस नंबर पर इस जो क्रम संख्या होती है, मतलब जो डिस्पैच किए जाते हैं ना जितने भी लेटर्स, उसका रिकॉर्ड रखा जाता है रजिस्टर में। तो उस रजिस्टर में कितने क्रमांक पर इस ये जो पत्र जो भेजा जा रहा है उसको कितने क्रमांक पर रिकॉर्ड किया गया है उसका रिकॉर्ड नंबर होता है, इसे आउटवर्ड नंबर कहते हैं। तो इस तरीके से लिखना है। और अब देखिए जब ये कंप्लीट हो गया तो उसके बाद में यहाँ पर आप लिखेंगे प्रिय श्री शर्मा जी, मतलब जिस व्यक्ति को लिखा जा रहा है उस व्यक्ति का नाम लिखना है। और नाम इसीलिए नाम इसीलिए लिखना है क्योंकि व्यक्तिगत रूप से एक अधिकारी दूसरे अधिकारी को जानता है, इसलिए यहाँ पे ये श्रीमान जी, सर, महोदय ऐसे नहीं लिखा जाएगा, ध्यान रखिएगा। यहाँ पे लिखना है प्रिय श्री शर्मा जी, प्रिय श्री वर्मा जी, प्रिय श्री जो भी हैं उनको संबोधित करते हुए आपको लिखना है। फिर यहाँ पे करना है कॉमा। दोस्तों आपको मैं बता दूं कि ये जो एग्ज़ाम जो हम अभी आपके जो एग्ज़ाम होने जा रहे हैं दो हज़ार तेईस के बोर्ड एग्जाम से, उसके लिए हम कंप्लीट तैयारी करवाते हैं विभिन्न सब्जेक्ट्स की, जैसे हिंदी साहित्य, Hindi compulsory, English compulsory, history, political science, geography, और इन सब के ऑनलाइन टेस्ट अगर आप देना चाहते हैं और सभी वीडियोस प्राप्त करना चाहते हैं और सभी वीडियोस की पीडीएफ अगर आप प्राप्त करना चाहते हैं तो आप हमारा ऐप डाउनलोड करिए। Education Rise नाम से हमारा ऐप है, प्ले स्टोर पर अवेलेबल है और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, उस लिंक पर क्लिक करके भी आप हमारा ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा हमारा टेलीग्राम चैनल है जहाँ पर एग्जाम से रिलेटेड इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन हम प्रोवाइड कराते हैं आपको। जो भी एग्जाम से रिलेटेड आपकी जानकारी होती है वो सारे के सारे आपको वहाँ पर हम अवेलेबल कराते हैं। हमारे टेलीग्राम चैनल का नाम भी Education Rise है और उसका लिंक भी आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप ज़रूर ज्वाइन करिएगा, जहां पर हमारे साथ तीन हज़ार से ज़्यादा बोर्ड स्टूडेंट्स जुड़े हुए हैं। एक और हमारा व्हाट्सएप ग्रुप है जिसमें राजस्थान, ऑल राजस्थान से अलग अलग डिस्ट्रिक्ट से हमारे साथ कई सारे स्टूडेंट जुड़े हुए हैं। और अगर आप भी उसमें जुड़ना चाहते हैं तो मैं भी आपको नंबर नोट करा देता हूं, उस नंबर को आप नोट कर लीजिए, मुझे अपना नाम और अपना डिस्ट्रिक्ट लिख करके एक मैसेज कर दीजिए, मैं आपको उस ग्रुप में जोड़ दूंगा जहां पर आपको एग्जाम से रिलेटेड जो आपका स्टडी मटेरियल होता है वो मैं प्रोवाइड कराता हूँ। तो आप नंबर नोट करिए, मेरा नंबर है nine zero seven nine six double two nine eight nine. मैं एक बार फिर से नंबर रिपीट कर देता हूँ, नंबर है nine zero seven nine six double two nine eight nine. आप मुझे इस नंबर पे मैसेज करके अपना नाम और अपना डिस्ट्रिक्ट बता दीजिएगा, जहां पर आपको मिलेगा स्टडी मटेरियल। चलिए आगे बढ़ते हैं और आगे हम यहाँ पे देखेंगे प्रति वर्ष की भांति इस वर्ष भी। अब यहाँ से आपको पत्र लिखना शुरू करना है। लिखेंगे कि प्रति वर्ष की भांति इस वर्ष भी माध्यमिक एवं उच्च माध्यमिक परीक्षाएं पंद्रह मार्च से प्रारंभ होने जा रही है। अब देखिए ये जो पंद्रह मार्च लिखा है ना, ये आपने अपने हिसाब से लिखा है। अगर आपको फिक्स पता हो कि एग्जाम कितने तारीख से हो रहे हैं तो वो लिखिए, और अगर नहीं है तो अंदाज से आप कुछ भी लिख दीजिए, इसका कोई वो इश्यू नहीं है, बट एक भाव सही होना चाहिए, आप पे इसका जो फॉर्मेट है वो सही होना चाहिए। आगे लिखा है कि इसमें प्रदेश के चालीस लाख परीक्षार्थी सम्मिलित हो रहे हैं। परीक्षाओं के प्रश्न पत्र प्रदेश के थानों में रखवाने के निर्देश हैं, जो कि दस मार्च तक पहुंच जाएंगे। प्रश्न पत्रों की गोपनीयता और सुरक्षा की दृष्टि से आप व्यक्तिगत तौर से अपने अधीनस्थ अधिकारियों को निर्देशित कर सहयोग प्रदान करें। ये माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के सचिव महोदय के द्वारा पुलिस महानिदेशक को लिखा गया पत्र है। और आगे यहाँ पे लिखा है, इससे विद्यार्थियों के भविष्य की सुरक्षा के साथ प्रदेश की छवि भी अच्छी बनेगी, सधन्यवाद। और अब यहाँ पे लिखेंगे भवदीय, यहाँ पे करेंगे हस्ताक्षर सचिव महोदय।
और यहाँ पे आएगा उनका नाम, ठीक है। तो यहाँ पे भवदीय लिख करके हस्ताक्षर करना है, श्याम से यहाँ पे उनका नाम आ जाएगा। ये लिखने के बाद अब एक और इम्पोर्टेंट चीज़ है, वो ये है कि अब बाईं तरफ, अब बाईं तरफ आपको लिखना है सेवा में, और जिस व्यक्ति को पत्र लिखा जा रहा है, जैसे यहाँ पर आ, पुलिस महानिदेशक साहब को लिखा जा रहा है, तो आप लिखेंगे उस व्यक्ति का नाम लिखना है, है ना, श्री सुनील शर्मा। देखिए हमने यहाँ पर शर्मा जी लिखा था, हमने संबोधित किया था तो लिखा था प्रिय श्री शर्मा जी। तो यहाँ पर जिस व्यक्ति को हम पत्र लिख रहे हैं, उस अधिकारी को, जिस अधिकारी को पत्र लिखा जा रहा है उस अधिकारी का नाम लिखा जाता है। और अब उस अधिकारी को यहाँ पर संबोधित करते हैं, लिखते हैं सेवा में श्री सुनील शर्मा, पुलिस महानिदेशक, राजस्थान, जयपुर। तो ये जो है ना, ये बाईं तरफ जो आपको एंड में लिखना है, सबसे एंड में ये सेवा में श्रीमान आता है। ये अर्धशासकीय पत्र की विशेषता है कि आपको यहाँ पर ये चीज़ें लिखनी है। तो दोस्तों ये हमने एक किया है अर्धशासकीय पत्र या जिसे अर्ध सरकारी पत्र कहते हैं। इसकी पीडीएफ आपको हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में मिल जाएगी, साथ ही साथ हमारे ऐप में भी आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी, आप जरूर ज्वाइन करिएगा। और इसी प्रकार की लाइव क्लासेस हम करते हैं शाम को साढ़े आठ बजे रोजाना, जरूर ज्वाइन करिएगा। अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को फ़ायदा मिल सके। और आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करिए ताकि हमारा कोई भी वीडियो अपलोड होते ही आप उसे देख सकें, पढ़ सकें। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी प्रकार के महत्वपूर्ण वीडियोज़ लेकर के मैं आपके लिए हमेशा हाजिर रहूँगा। तब तक के लिए बाय, धन्यवाद।